Okay, hello everyone, welcome to this mechanics IIT JAM course. और आज है हमारा lecture नंबर 24। सो, आज के इस lecture के अंदर अपन क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Poisson Bracket, ठीक है। सो, इससे पहले अपन ने क्या क्या पढ़ लिया तो थोड़ा सा उसका अपन प्रीफेस देख लेते हैं। तो अपन ने स्टार्ट किया था लैग्रेंजियन से, ठीक है। उसके बाद में हमने कुछ प्रॉब्लम प्रैक्टिस करे थे, उसके बाद में हमने हैमिल्टोनियंस पढ़ा था और आज हम पढ़ने वाले हैं Poisson Bracket. तो ये हमारी इटिनरी है, ठीक है। तो देखो फॉर्मूला से एक बार वापस से रिवाइज कर लेते हैं। तो देखो अपन ने लैग्रेंजियन का फॉर्मूला क्या था, L equals to T minus V। Then हमने पढ़ा था हैमिल्टन्स रूल प्रिंसिपल, वो क्या था कि डेल्टा टी वन से T two L D T is equals to zero, that is Hamilton's principle. तो आज इसी से ही कंटिन्यू करेंगे और हम जानेंगे कि आखिर Poisson Bracket आया कहाँ से, उसकी क्या जरूरत पड़ी और किस तरीके से इसको यूज करते हैं, किस तरीके से इसकी प्रॉपर्टीज होती है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, ठीक है। सो पहले अपन कुछ अपने अगर लास्ट lecture के अंदर सवाल रह गए हैं तो अपन उनको थोड़ा सा कर लेते हैं। तो देखो एक ये सवाल रह गया था तो इसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं ताकि अपन कंटिन्यूटी बनाए रखें, अपने पीछे वाले भी जो कंसेप्ट है वो वापस से एक बार रिवाइज हो जाए एक सवाल से। तो क्या सवाल है, if Hamiltonian of the system is H equals to P X P Y plus X Y, where P x equals to 0, P x equals to at t equals to pi by 2 is equal to 1 and P y equals to 1 and this this, ठीक है। तो आपसे पूछा है पी एक्स और पी वाई के बीच का जो ग्राफ होगा वो कैसा होगा, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो आपको हैमिल्टोनियन दे रखी है, एच इक्वल्स टू दे रखा है आपके पास P X P Y, H equals to दे रखा है P X P Y plus X Y. तो क्या यहाँ से आप हैमिल्टन्स इक्वेशन निकाल सकते हो, क्या होती थी वो? सो, अगर आप बात करें del H by del P X that is equals to X dot and P X dot क्या होता था, इक्वल्स टू माइनस का del H by del X. Similarly Y dot equals to होता था del H by del P Y and P Y dot is equal to minus का del H by del Y. तो यहाँ से अपने पास अगर अपन देखें पी एक्स डॉट के बारे में, सो पी एक्स डॉट कितना आया, P X dot is equal to del H by del X, मतलब एच का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का वाई, और पी वाई डॉट अगर मैं करूंगा तो वो कितना आएगा, माइनस का एक्स, ठीक बात है। और अगर बात करें एक्स डॉट की बात करें तो यहाँ पे अगर del H by del P X करूंगा तो वो तो सेम ही आएगा जो अपन यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो that is equal to X dot is equal to del H by del P X मतलब पी वाई।
और y dot is equal to del H by del P Y मतलब पी एक्स, राइट। अब यहाँ से अगर मैं कहूँ कि ये अपनी इक्वेशन नंबर वन है, that is our equation number two, that is our equation number three and that is our equation number four. अब इन चार इक्वेशन से मेरे को सॉल्व करना है, पी एक्स पी वाई के बीच में एक रिलेशन लाना है। तो कैसे करेंगे? तो देखो अगर यहाँ पे पी एक्स डॉट है और इधर मेरे पास क्या है वाई, अगर मैं दोनों तरफ डॉट कर देता हूँ तो पी एक्स डबल डॉट हो जाएगा इधर लेफ्ट साइड में, और इधर क्या हो जाएगा माइनस का वाई डॉट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से वाई डॉट की वैल्यू इसमें पुट कर दूंगा, यहाँ से वाई डॉट की वैल्यू इसमें पुट कर दूंगा, तो मेरे पास क्या आया P X double dot is equal to minus का पी एक्स, ठीक है। और यहां से अपने पास क्या आ गया फिर P X double dot plus P X is equal to zero. तो ये अपने पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई। इसका सॉल्यूशन अपन ने किया ही था, पूरे mathematical physics के अंदर अपन यही करते आ रहे थे। सो, ये है क्या, D two P X by D T square plus P X is equal to zero. तो इसके सॉल्यूशन क्या क्या होंगे? इसके सॉल्यूशन होंगे हमारा P X equals to A sine one one था, A sine t plus B cos t, right. Similarly ये अपने पी एक्स का सॉल्यूशन आ गया। अब ऐसा ही काम अपने को किसके साथ करना है, पी वाई के साथ। तो पी वाई के साथ भी जब आप करोगे, मतलब थ्री और टू को अगर सॉल्व करोगे तो पी वाई क्या निकल के आएगा, C sine t plus D cos t. Yes. अब आपके पास दे रखी है बाउंड्री कंडीशन। तो बाउंड्री कंडीशन क्या दे रखी है कि पी एक्स की value t equals to zero के ऊपर जीरो है, मतलब अगर मैं यहाँ पे t equals to zero put करूंगा सो ये वाला बच जाएगा और p x equals to zero, तो यहाँ से अपने पास b इक्वल्स टू आ गया zero. That means P x equals to A sine and t. Done. एक और बाउंड्री कंडीशन दे रखी क्या कि पाई बाई टू के ऊपर वन है, इसका मतलब जब यहाँ पे पाई बाई टू पुट करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या आ जाएगा one, that means A equal to किसके आ गया वन के। सो फाइनली हमारे पास पी एक्स का जो आया है expression that is equal to sine t, that is equal to sine t. Again lag कर रहा है, ठीक है जी। अब यही काम आपको किसके साथ करना है, पी वाई के साथ करना है। सो पी वाई के साथ अगर करें अपन तो यहाँ पे बाउंड्री कंडीशन दे रखी है कि t इक्वल टू जीरो पे वन है, दैट मीन्स अगर t equal to zero put करूंगा तो ये वाली टर्म जीरो, ये वाली टर्म वन, d वन, तो d आ गया मेरे पास वन, तो d की वैल्यू आ गई सर वन। दूसरी बाउंड्री कंडीशन पुट करें पाई बाई टू पे जीरो आना चाहिए, तो जैसे पाई बाई टू पुट किया तो ये वाला टर्म तो जीरो, ये वाला टर्म बचेगा और ये वाला जीरो के बराबर होता है, तो इसका मतलब क्या है c की वैल्यू कितनी आ गई जीरो। सो पी वाई मेरा निकल के आया that is equal to cos t.
आ गया। तो पी एक्स और पी वाई के बीच में एक रिलेशन आया है। अब मुझे पी एक्स पी वाई के बीच में रिलेशन आना है। अभी मेरे पास क्या है, पी एक्स का साइन टी के साथ रिलेशन, मतलब टी के साथ रिलेशन, पी वाई का कॉस टी यानी टी के साथ रिलेशन। मुझे इनका आपस में रिलेशन चाहिए। तो मुझे पता है एक आइडेंटिटी अपन ने पढ़ी थी, that is equal to sine square t plus cos square t is equal to किसके होता है, वन के होता है। क्या इनको पुट करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, P x square plus P Y square equal किसके आ गया, वन के। ये क्या है, ये किसकी इक्वेशन है, this is the equation of circle, this is the equation of circle. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इस हिसाब से, अगर अपन देखें तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया हमारा, so curve between P x and P y is circle, option B is a correct answer. ठीक है, इसी तरीके से बाकी सवाल भी थे, तो जैसे जैसे अपने को समय मिलेगा अपन उनको ट्राई कर लेंगे। तो ये वाला सवाल तो अपन कर ही चुके हैं, इसके बारे में तो अपन डिस्कस कर ही चुके हैं पहले भी, और यहाँ तक अपन ने कर लिया था। ठीक है, मोस्ट ऑफ द सवाल अपन कर चुके हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, आखिर Poisson Bracket है क्या और ये कहाँ से आया है। तो देखो, अभी तक अपन ने जो पढ़ा था वो हैमिल्टन्स प्रिंसिपल पढ़ा था। वो क्या हुआ करता था, Hamilton's principle is simply delta L D T T one से T two is equal to zero, ये पढ़ा था। फिर हमने एक और चीज पढ़ी कि सर हम एल की जगह एक एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, that is equal to P Q dot minus H. क्या ये चीज लिख सकते हैं यहाँ पे? तो जैसे ही अपन ने ये चीज लिखी तो हमारे पास एक नया एक्सप्रेशन आ गया हैमिल्टन्स प्रिंसिपल का, that is equal to T one T two और bracket summation P Q dot minus H D T is equal to zero. ठीक है जी, यहां तक कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। हैमिल्टोनियन के अंदर भी अपन ने कुछ फॉर्मूलाज पढ़े थे। एच, अगर आपका एच हमारा हैमिल्टोनियन है तो यहां से अपन ने कुछ फॉर्मूलेज पढ़े थे, दैट इज क्या क्या थे कि Q dot is equal to del H by del P. अगर मैं एक ही जनरलाइज वेरिएबल मानता हूं मेरा, तो मैंने क्यू मान लिया सिर्फ। अगर मेरे पास मल्टीपल वेरिएबल्स होते तो मैं यहाँ पे क्यू आई इंडेक्स देता इसको। तो del H by del P और पी डॉट किसके इक्वल था, del H by del Q के विद नेगेटिव साइन। लैग्रेंजियन में नेगेटिव साइन नहीं आता था, पढ़ा था अपन ने शायद, है ना। ठीक है, एक मिनट में इसको वापस रीस्टार्ट कर देता हूँ, आजकल कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है इसकी। ठीक है सर, यहाँ तक की बात तो समझ में आ गई। हम्म, बहुत बढ़िया। चलिए जी, कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अब बात आती है कि अगर मान लीजिए अभी तक आप हैमिल्टोनियन की बात कर रहे थे, सिमिलरली आपके पास कोई एक ऐसा फंक्शन है, एक ऐसा फंक्शन, फंक्शन नहीं बोलेंगे फंक्शनल है, एक ऐसा ही डायनेमिकल फंक्शनल है और वो भी क्या कर रहा है, क्यू पी टी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अब आपको इसका टाइम के साथ क्या वेरिएशन होगा अगर हैमिल्टोनियन के अंदर ही है वो, आपका सिस्टम के अंदर सिस्टम बिहेव कर रहा है हैमिल्टोनियन के साथ। अब उसमें कोई ऐसी एंटिटी है F that is also depending on Q P and T, और आपको इसका टाइम के साथ इवोल्यूशन समझना है। इन दैट केस आप क्या करोगे, हम सीधा क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव करेंगे टी के रेस्पेक्ट में। सो एफ आपका क्या है, is a function of Q P and T. Similarly जैसे अपना हैमिल्टोनियन था, एच भी अपना फंक्शन था किसका, क्यू पी एंड टी का, H was also a function of Q P T. So यहां से अगर मैं D F by D T करूंगा, इस फंक्शनल का डेरिवेटिव करूंगा D F by D T, that is equal to del F by del Q D Q by D T. क्यों हो रहा है, कल तो नहीं हो रहा था। Del F by del Q D Q by D T plus del F by del P D P by D T, और क्या आएगा, del F by del T के बराबर आएगा। ठीक है सर, ये वाला एक्सप्रेशन आ गया। अच्छा, क्या मैं D Q by D T को क्यू डॉट लिख सकता हूं, del F by del Q, और इसको मैंने क्यू डॉट लिख दिया, plus del F by del P को ऐसा कैसा रखा, और D P by D T को मैंने क्या लिख दिया, पी डॉट लिख दिया, plus del F by del T. अब अभी अपन ने पढ़ा था पीछे देखें कि पी डॉट जो है वो del H by del Q के बराबर होता है और क्यू डॉट जो है वो del H by del P के बराबर होता है। तो क्या ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूं, क्योंकि मैंने सिस्टम हैमिल्टोनियन के अंदर ही चल रहा है ना, तो del F by del Q और यहाँ पे क्या आएगा Q dot, so del F by del Q into del H by del P, यहाँ minus del F by del P into del H by del Q plus del F by del T. जरा एक सेकेंड दीजिएगा मुझे।
ठीक है, सो यहाँ तक की बात हो गई है। अब इस एक्सप्रेशन को ही हम एक ब्रैकेट का नाम देते हैं, that is known as Poisson bracket. Poisson bracket. और Poisson Bracket कैसे डिफाइन किया हमने? हमने डिफाइन किया कि del F H, Poisson bracket F H is equal to del F by del Q. देखिए ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, है ना। Del H by del P minus del F by del P और del H by del Q, same order के अंदर ही रखना है। This is known as Poisson bracket. क्या बात क्लियर है? सो, इस एक्सप्रेशन को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, D F by D T is equal to Poisson bracket F H plus del A by del T, del F by del T. So this is the time evolution of any dynamical variable function f, जो कि किसके अंदर है, हमारी हैमिल्टोनियन के अंदर। तो वो इस तरीके से टाइम के साथ इवॉल्व होगा। कोई सी भी क्वांटिटी हो सकती है यहाँ पे, एंगुलर मोमेंटम हो सकता है, लीनियर मोमेंटम हो सकता है, कुछ भी, एफ कुछ भी हो सकता है। तो वो अपने हैमिल्टन के साथ इस तरीके से इवॉल्व करेगा। अब अगर मान लीजिए एफ जो है वो एक्सप्लिसिटली डिपेंड नहीं कर रहा है टाइम पे, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के। इन दैट केस अपना D F by D T किसके बराबर हो जाएगा, is equal to F comma H के, Poisson Bracket. अब देखो ये है पूरा क्लासिकल। सो क्लासिकल के अंदर अपन इसको बोलते हैं Poisson Bracket. क्वांटम में जब अपन पढ़ेंगे ना तो वहां पे अपने पास इस तरीके से वेरिएबल नहीं होते हैं। एच जो होता है वो एज ए ऑपरेटर काम करता है, एफ भी हमारा एज ए ऑपरेटर काम करेगा। इन ऑपरेटर के ऊपर, इन ऑपरेटर को जब अपन किसी भी आइगेन फंक्शन के ऊपर ऑपरेट कराएंगे तब हमारे पास आइगेन वैल्यूज आएगी। सो बेसिकली ये जो Poisson Bracket है क्वांटम Mechanics के अंदर ये थोड़ा सा चेंज हो जाता है। कैसे चेंज हो जाता है कि वहां पे इसको, अच्छा ये जो चीज है that is Hamilton's equation, same format के अंदर अपन क्वांटम Mechanics में भी पढ़ेंगे, वहां आती है हाइजेनबर्ग इक्वेशन।
डिफरेंस किस चीज का है वो समझिएगा। Heisenberg equation that is d A by d t, A क्या है अपना कोई ऑपरेटर है, ठीक है, that is equal to one over iota h cut commutator A H plus del A by del T. तो आप देख पा रहे हैं जहां जहां पे आपका फंक्शनल था वहां पे आप क्या आ गया, ऑपरेटर आ गया, बाकी फॉर्मेट एकदम सेम है। किस चीज का डिफरेंस आया है? इस चीज का कि यहां पे डिफाइन होता है कम्यूटेटर और क्लासिकल में डिफाइन होता है Poisson bracket. This is the symbol of commutator और ये वाला सिंबल होता है किसका, Poisson Bracket का। और दोनों के बीच में रिलेशन भी आप निकाल सकते हो। कैसे, अगर मान लीजिए आपके पास x, आपके पास a और b दे रखा है, a और b के बीच में जो कम्यूटेटर होता है that is equal to iota h cut A B के बीच में Poisson Bracket, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अभी बात करेंगे इसके ऊपर जब अपन क्वांटम Mechanics स्टार्ट करेंगे तब बात करेंगे। फिलहाल अभी अपन Poisson Bracket के ऊपर रुकते हैं, ये सारी चीजें एक्स्ट्रा थी, अभी अपन यहीं पर ही है, Poisson Bracket तक ही है। अब इसकी थोड़ी सी प्रॉपर्टीज के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर ये कौन कौन सी प्रॉपर्टीज फॉलो करते हैं। सो, पहली चीज, अगर आपके पास ए एक वेरिएबल है और एक ए एक आपका फंक्शन है और एक और आपके पास एफ ऑफ ए है, सो इसका जो Poisson Bracket होगा that is equal to zero, ठीक है। इसको आप आराम से कर सकते हो सोल्व, इसमें इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, एंटी कम्यूटेटिविटी, मतलब अगर आप ए और बी का Poisson Bracket लेते हो that is equal to minus of B comma A का, ठीक है। तो ये इस तरीके से होता है कि ए क्रॉस बी जो होता है वो बराबर होता है माइनस बी क्रॉस ए के, तो ये भी क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं, ठीक है। दूसरी बात आती है डिस्ट्रीब्यूटिविटी की, मतलब अगर आप ए प्लस बी, अगर आप, अगर आपके पास क्या है कुछ इस तरीके से आपको Poisson Bracket पूछ लिया क्या कि A bracket B plus C, तो इसको आप आराम से सेपरेट करके लिख सकते हो A comma B plus A comma C, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आती है जो कि है प्रोडक्ट वाली property. So product property that is important, ये आपको याद रखनी है। क्या कि अगर मान लीजिए आपके पास ए कॉमा बी सी दो फंक्शन दे रखे हैं, तो इनको आप कैसे तरीके से तोड़ोगे, तो, तो कंफ्यूजन से बचाने के लिए इसको अपन मझला कोष्टक ही बनाते हैं, ठीक है। तो ये आपका Poisson Bracket है। तो इसको कैसे आप ओपन अप करोगे, ये बी आगे है तो आगे ही रहेगा, बी ए सी प्लस, अब बी को ऐसे रहने दो, सी को पीछे भेज दो, सो ए बी और C. Order is very important, ठीक है ना, ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, किस ऑर्डर में आप लिख रहे हो उसी से ही सारा आंसर डिपेंड करेगा।
Order is important. Similarly अगर मान लीजिए ये अगर जो ड्यूअल फंक्शन है, अगर ये आगे होता ए बी ब्रैकेट सी, तो इसको कैसे ओपन अप करते हैं, जो आगे है उसको आगे ही रखो ए, और बचा कौन, बी कॉमा सी प्लस, अब इस ए को यही रहने दो, पीछे वाले को पीछे भेज दो ए सी बी। क्या बात समझ में आ गई? डन है। चलिए और प्रॉपर्टी क्या है अपने पास, one is Jacobi identity. Jacobi identity property क्या है कि अगर मान लीजिए आपके पास तीन कॉम्बिनेशन दे रखे हैं, A bracket B C plus इसी का एक और कॉम्बिनेशन क्या बन सकता है, बी सी ए प्लस इसी का एक और कॉम्बिनेशन सी ए बी, इन तीनों का सम अगर करेंगे तो वो इक्वल आएगा जीरो के। That is known as Jacobi identity. ये क्वांटम Mechanics में भी आएगी, उस टाइम भी अपन इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी बात हो गई आइडेंटिटी की। अब बात करते हैं सीधे सवाल की कि आखिर सर सवाल कैसा आएगा और हमको क्या करना है उसके बारे में बताइए आपको। देखो ये सवाल रहे आपके सामने, if Lagrangian of a simple pendulum is given by L equals to half m L square theta dot square plus m g L cos theta, then find the dl by dt। क्या पूछा है, लैग्रेंजियन का टाइम के साथ इवोल्यूशन। सो एल भी अपना क्या है, एज अ फंक्शन मान सकता हूं मैं, किसी भी टाइप का फंक्शनल मान सकता हूं। तो dl by dt कैसे डिफाइन होगा, अभी अपन ने पढ़ा था, L Poisson bracket L H plus del L by del T। क्या मुझे बताइए एल एक्सप्लिसिटली टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि टाइम का कोई एनी फंक्शन है क्या इसके अंदर, टाइम का कुछ भी है क्या इसके अंदर, नहीं, तो ये क्या हो जाएगा जीरो। तो D L by D T simply किसके इक्वल है, Poisson bracket of L comma H के। अब बात आती है सर एच कैसे निकालेंगे, तो हमने लास्ट lecture के अंदर यही तो सीखा था, एल से एच निकालने के लिए क्या करेंगे, जितने भी क्यू डॉट है क्यू डॉट को कन्वर्ट कर दो पी में, सही है। तो यहाँ से क्यू डॉट को पी में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं सर, ये वाला टर्म तो हमें पता है, इसका डायरेक्ट क्या चेंज होता है, half M L square theta dot का स्क्वायर, पोलर के अंदर पढ़ा था अपन ने, ये किस में चेंज होगा, पी थीटा का स्क्वायर अपॉन में टू एम एल स्क्वायर के अंदर। सो हमारा हैमिल्टोनियन किसके बराबर आ गया, पी थीटा स्क्वायर अपॉन में two M L square minus का M G L cos theta. Yes, अब बात करते हैं कि आखिर इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए del L by del Q, del H by del P minus del L by del P, del H by del Q.
अब यहाँ से del L by del Q निकालना है सबसे पहले, तो यहाँ से del L by del Q निकालूंगा अगर मैं, तो del L by del Q है क्या, मेरा क्यू क्या है यहाँ पे, जनरलाइज कोऑर्डिनेट, और यहाँ पे कौन है वो, theta. So this is del L by del theta, this is del H by del P theta, this is del L by del P theta, और ये क्या है आपके पास, del H by del theta के। तो ये आपको नि-, निकालने हैं। सो राइट हैंड साइड वाले को मैं इरेज कर देता हूँ, इस वाली साइड को, और यहाँ पे अपन इन सबको निकालते हैं। सो एल तो किसके बराबर है, पी थीटा स्क्वायर अपॉन में two M L square plus M G L cos theta के, और एच किसके बराबर है, पी थीटा स्क्वायर अपॉन में two M L square minus M G L cos theta के, राइट। तो यहाँ से अब अपन को del L by del theta निकालना है, तो del L by del theta निकालूंगा तो कितना आएगा, minus M G L sine theta, right. और, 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 और del H by del P theta निकालूंगा तो ये किसके बराबर आएगा, पी थीटा अपॉन में एम एल स्क्वायर माइनस, अब क्या निकालना है, del L by del P theta, P theta निकालना है तो क्या आएगा, पी थीटा अपॉन में M L square into del H by del theta निकालना है तो क्या आएगा, del H by del theta निकालेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा M G L sine theta. So ये क्या हो गया, P theta P theta same same entity है, एडअप हो जाएगी, minus two M G L sine theta P theta divided by M L square. M से एम कैंसिल, एल से एल कैंसिल, क्या आ गया, minus two G sine theta P theta divided by L. This is your, तो D L by D T के अंदर चेंजेस किस तरीके से होंगे, इस तरीके से। तो D L by D T की वैल्यू ये आएगी। तो इस तरीके से आपसे सवाल पूछे जाएंगे। अभी और भी सवाल है, अपन पूरे हर एक टाइप का सवाल करेंगे यहाँ पे, तो किसी भी टाइप की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये डन, एक बार स्टेप चेक कर लेना सारे, है ना। बढ़ चले आगे, डन डन डन। चलिए नेक्स्ट सवाल के ऊपर चलते हैं। क्या है, consider the uniform motion of a free particle of mass m, then proof the function f is a constant of motion. मतलब ये टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा है, मतलब D F by D T किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। ये आपको प्रूफ करना है। तो चलिए, ये तो एक थोड़ा सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है, तो ऑब्जेक्टिव टाइप भी आ सकता है ये, तो अपन एक बार कंसेप्ट तो समझ लेते हैं क्या है। So uniform motion of free particle, so free particle के लिए हमारे पास जो हैमिल्टोनियन होती है वो क्या होती है sir, P square by two M.
क्या यही होती है हमारी हैमिल्टोनियन? फ्री पार्टिकल है तो उसके पास सिर्फ काइनेटिक एनर्जी होगी, वो कोई सी पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी, तो हमारे पास हैमिल्टोनियन क्या होगी, P square by two M. ठीक है सर। अब बात आई है D F by D T आखिर क्या होगा। D F by D T is equal to F Poisson bracket H plus del F by del F by del T. तो यहाँ से क्योंकि एफ जो फंक्शन है वो टी के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो अगर मैं यहाँ पे del F by del T निकालूंगा तो वो किसके बराबर आएगा, this term is zero minus के पी बाई एम के, right. So del F by del T आ गया। फिर बात करें एफ एच का Poisson Bracket, ये किसके बराबर होगा, that is equal to del F by del X del H by del P minus del F by del P and del H by del X. अब फटाफट से del F by del X निकाला तो एफ का एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव किसके बराबर है, वन के। Del H by del P निकाला मतलब एच का पी के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव किसके बराबर है, पी बाई एम के, minus del F by del P यहाँ पे कितना आएगा, माइनस का टी बाई एम, और del H by del X, क्या एक्स का कोई एक्स अपने पास है क्या इस मैच में, नहीं है, तो ये हो गया जीरो। तो आपके पास क्या आया, P by M. Values put कर दो फटाफट से, P by M minus P by M किसके बराबर आ गया, ये जीरो के बराबर आ गया। That means F is a constant of motion, right. हो गया प्रूफ, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं और सवाल करते हैं। नेक्स्ट सवाल अपने पास, if h equals to half p square plus x square and a is equal to p plus x, a, a अपने पास क्या है, फंक्शन आ गया, then find d a by d t. Try करेंगे आप एक बार, एक बार ट्राई कीजिए खुद से। D A by D T के लिए टर्म्स लिखना स्टार्ट कीजिए, इक्वेशन लिखना स्टार्ट कीजिए सबसे पहले फटाफट से, एक मिनट है आपके पास, टर्म्स लिखना स्टार्ट कीजिए। कर रहे हैं ट्राई, क्या आया देखिए, मैच कीजिएगा तो देखो D A by D T किसके बराबर होगा, D A by D T is equal to Poisson bracket A comma H plus del A by del T. क्या ए के अंदर कोई भी टाइम का टर्म है क्या, नहीं है, that means this is equal to zero. तो आपके पास क्या आ गया, ए कोमा एच। तो मुझे क्या करना है, D A by D T निकालना है, मतलब ये क्या पूछना है मुझसे, Poisson bracket of A comma H का। So how it is defined, it is defined as del A by del X del H by del P minus del A by del P del H by del X. देखिए ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने गलती से ए की जगह एच, एच की जगह ए कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। सो ये इसी फॉर्मेट में आपको ध्यान रखना है। तो ए का एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव कितना आएगा, वन, एच का पी के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो कितना आएगा, पी माइनस ए का पी के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो कितना है, वन, और एच का एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो कितना आएगा, एक्स। तो कितना आ गया ये, पी माइनस एक्स, ठीक है। Part A done. Part B में क्या पूछा है, find the value of Poisson bracket of A comma D A by D T. तो अपने पास D A by D T I रखा है और ए भी हमारे पास आई रखा है। सो बी पार्ट के अंदर अब यहाँ पे आइडेंटिटी यूज होगी। ए क्या था अपना, पी प्लस एक्स, और D A by D T आया अपने पास पी माइनस एक्स, ठीक है। तो आइडेंटिटी क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव वाली आइडेंटिटी, तो ये दोनों आपस में सेपरेट हो जाएंगे। So P comma P minus X plus X comma P minus X, again distributive property, P comma P minus P comma X plus X comma P minus X comma X. ये दोनों तो जीरो, ये दोनों भी जीरो, इन दोनों के बीच में अपन क्या लगा देंगे, एक और प्रॉपर्टी अपन ने पढ़ी थी, इनवर्स वाली property. So X P, X P is equal to minus of P X, है ना। तो इसका मतलब इसको भी मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स पी, यहाँ पे क्या है एक्स पी, दोनों को ऐड करेंगे कितना आएगा, टू एक्स पी। अब इसका Poisson Bracket निकाल दो, क्या होगा, del X by del X del P by del P minus del X by del P del P by del X. ये टर्म जीरो, ये टर्म जीरो, ये टर्म वन, ये टर्म वन, क्या आंसर आया, टू। डन। इस तरीके से इनको सॉल्व करना है आपको। आगे बढ़े चले, एक बार लिख लीजिए फटाफट से, बड़े और अच्छे सवाल करते हैं ना ये सारे CSIR NET GATE वगैरह सबके अंदर आए हुए सवाल हैं, सारे पीवाईक्यूज यही हैं। कुछ सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है वो बुक से लिए हुए हैं ना, बाकी है सारे पीवाईक्यूज लगभग इसी टाइप के सवाल पूछे जाते हैं आपसे। चलिए अब एक और बात आती है यहाँ पे कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन की। तो देखो कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन है क्या, एक ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन जिसको करने से आपका हैमिल्टन्स प्रिंसिपल वॉयलेट ना हो। क्या मतलब है सर का? सर हमारे पास हैमिल्टन्स प्रिंसिपल क्या था, ये था डेल टी वन से T two L D T is equal to zero. L को अपन इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तो ये अपने पास प्रॉपर फॉर्मेट आ गया। अब अगर आप Q और P के अंदर कुछ ट्रांसफॉर्मेशन करते हो, और ये ट्रांसफॉर्मेशन क्यों करते हैं हम, ताकि हमारा सिस्टम हम इजीली एनालाइज कर सके। तो सिस्टम को सॉल्वेबल बनाने के लिए, इजीली सॉल्वेबल बनाने के लिए, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। अपन करते आ रहे हैं ये सारी चीजें।
कि मान लीजिए कभी-कभी क्या होता है कि थ्री डी के अंदर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर किसी भी सिस्टम को सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, हम दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में जाते हैं, कौन सा, स्फेरिकल या फिर सिलेंड्रिकल। तो ऐसे कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है, यही तो चीज के बारे में बात कर रहे हैं अपन, क्यों करते हैं, ताकि ईजी हो जाए, ठीक है। तो सेम काम हम अगर किसी भी ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, जैसे Q से अपन कैपिटल Q में जा रहे हैं, P से हम कैपिटल P में जा रहे हैं, सो ये एक ट्रांसफॉर्मेशन है। अगर ये ट्रांसफॉर्मेशन कुछ इस तरीके से है कि ये स्टिल हैमिल्टन्स प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा है, इन दैट केस ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन को बोला जाता है कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन। क्या बात समझ में आई? So if we make a change of variable in such a way कि आपका जो फंक्शन है वो अभी भी हैमिल्टन्स प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा है, इन दैट केस अपन इसको क्या बोलेंगे, कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन। और उन वेरिएबल्स को क्या बोलेंगे, कैनोनिकल वेरिएबल्स। तो ये आपके कैनोनिकल वेरिएबल्स है, ठीक है। चलिए तो देखो क्या बात है, तो सेम जैसे अपने पास ये हुआ करती थी P Q dot minus H, similarly यहाँ पे एच की जगह एक नया फंक्शन आ जाएगा के, और यहाँ पे अपने पास स्मॉल पी क्यू जो है वो कैपिटल पी क्यू में बदल गए, जहाँ पे कैपिटल पी और कैपिटल क्यू क्या है अपने पास canonical variable. This is canonical coordinate, this is canonical velocity. Sir ये मोमेंटम और ये अपने पास कोऑर्डिनेट है ना, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ डिफाइन होंगे जैसे अपने पास होते आ रहे हैं। अब इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं कि आपका ट्रांसफॉर्मेशन कैनोनिकल कब होगा, कब होगा, जब वो हैमिल्टन्स प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा है। तो इसका शॉर्ट तरीके में अगर उसका Poisson Bracket आइडेंटिटी के बराबर है, इन दैट केस हम बोलेंगे कि वो क्या है, कैनोनिकल वेरिएबल्स है, और इस ट्रांसफॉर्मेशन को अपन क्या बोलेंगे, कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन बोलेंगे, ठीक है। तो जनरली भी अगर अपन देखें, अभी अपन ने किया ही था एक सवाल के अंदर, इसको फिगर आउट भी किया था, क्या सर, कि अगर आप QP का Poisson Bracket निकालते हो तो वो क्या आता है, del Q by del Q, del P by del P minus del Q by del P and del P by del Q. ये टर्म तो जीरो हो जाएगी, ये टर्म निकल क्या देगी, वन, ठीक है। अब सिमिलरली इसको थोड़ा सा और एक्सपेंड करें अगर, कि हम यहाँ पे इंडेक्स को भी लाएं, क्यू आई पी जे, इसका मतलब क्या है, कभी कभी क्यू आई की वैल्यू जो है वो एक्स होगी, वाई होगी, जेड होगी, पी जे की वैल्यू क्या होगी, पी एक्स होगी, पी वाई होगी, पी जेड होगी। तो इस तरीके से कितने कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, नो कॉम्बिनेशन पॉसिबल, ठीक है। तो इनको शॉर्ट फॉर्म में अपन टेंसर फॉर्मेट में लिखा करते हैं इस तरीके से इंडेक्स लगा के। सो ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा वन के, कब, जब जब i इक्वल होगा j के, और ये बराबर होगा जीरो के जब i is not equal to j के। मैं हिंदी में क्यों लिख रहा हूँ, इफ, आप सब जानते तो हैं इंग्लिश, इफ, ठीक है। सो इसी को एक और कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिखने का तरीका है, that is Kronecker delta, delta I J. तो देखो Q I P J is equal to delta I J, और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब वो ये जो अपन ने यहाँ पे लिखा है, ये बंदा, ये क्रोनिकर डेल्टा, ये क्या है, इसकी एक प्रॉपर्टी क्या कि जब आप आई को जे के बराबर कर देंगे तो मैं हो जाऊंगा वन, और जब आई को जे के बराबर नहीं करोगे तो मैं हो जाऊंगा जीरो। ये इसकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। सो इसी तरीके से ये तो बात हो गई अपने नॉर्मल वेरिएबल्स की। सेम काम कौन फॉलो करते हैं, कैनोनिकल वेरिएबल्स। तो अगर आपका ट्रांसफॉर्मेशन कैनोनिकल है तो यहां पर भी Poisson bracket of capital Q capital P should be equal to one, आया ना। तो अभी आपके पास सवाल आएंगे ऐसे जिसमें आपके पास नॉर्मल आपके जनरलाइज कोऑर्डिनेट और जनरलाइज मोमेंटम दे रखा होगा, फिर उसको आपने ट्रांसफॉर्म किया, उनको आपसे पूछा जाएगा क्या ये कैनोनिकल वेरिएबल्स हैं, तो आप क्या करोगे, सिंपली उसका Poisson Bracket निकाल के देखोगे, अगर वो वन के बराबर आ रहा है इन दैट केस है, अगर नहीं आ रहा है इन दैट केस नहीं है। और अगर ये भी सवाल दे सकता है कि भाई ये आपके पास कैनोनिकल वेरिएबल है और उनमें से कुछ एक ऐसा कांस्टेंट दे दिया और आपसे, आपसे पूछेगा कि इस कांस्टेंट की वैल्यू क्या होनी चाहिए ताकि ये कैनोनिकल हो, ऐसे सवाल आएंगे। तो अभी अपन देखेंगे, उन सवालों को भी डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा एक सवाल लेते हैं। और if A and B are constant vector and R and P are position and corresponding momentum vector, then find the value of A dot R B dot R का Poisson Bracket. सो पहली चीज, ए डॉट आर किसके बराबर होगा, it should be equal to A one X plus A two Y plus A three Z, right. और बी डॉट आर की, बी डॉट, अच्छा ये दोनों आर हो गए क्या, यहाँ पी होना चाहिए। बी डॉट पी किसके बराबर होगा, it should be equal to B one P X plus B two P Y plus B three P Z, है ना। अब इसकी वैल्यू अपने को निकालनी है। So Poisson bracket of A one X plus A two Y plus A three Z and B one P X plus B two P Y plus B three P Z. अब ऐसे कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे बताओ, नो कॉम्बिनेशन बनेंगे इनको जब अपन डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से लिखेंगे तो। अब बात आती है कि उनमें से सर्वाइव कौन कौन करेगा। सर्वाइव करने के लिए क्या होना चाहिए, I इक्वल्स टू जे, मतलब x के साथ पी एक्स होना चाहिए। अगर x के साथ पी वाई हुआ इन दैट केस वो कम, वो जो Poisson Bracket है वो जीरो हो जाएगा। तो मेरे को सिर्फ वो ही कॉम्बिनेशन लेने हैं नौ में से जिसके साथ x के साथ x वाला ही मोमेंटम हो। सो, अगर मैं ये वाला ले रहा हूं तो इसके साथ ये वाला ही जाएगा, that means A one X B one P X, plus A two Y B two P Y plus A three Z B three P Z. तो क्या आ गया, ये तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएंगे, ए वन बी वन, अंदर क्या बचा X P X plus A two B two, अंदर क्या बचा Y P Z Y P Y plus A three B three, अंदर क्या बचा जेड पी जेड। और ये किसके बराबर होता है वन, ये किसके बराबर होता है वन, ये किसके बराबर होता है वन। क्या निकल के आया A one B one plus A two B two plus A three B three. और ये क्या है, क्या मैं इसको A one vector dot B two sorry क्या मैं इसको ए डॉट बी लिख सकता हूँ, ए डॉट बी लिख सकता हूँ। तो इसका कम्यूटेटर किसके बराबर है, ए डॉट बी के बराबर। डन। आप चाहो तो नौ के नौ टर्म लिख देना और उसको सॉल्व करना, तो आपके पास तीन ही टर्म सर्वाइव करेंगे। मेरा मोटो यही था आपको क्रोनिकल डेल्टा बताने का, ताकि आप नो नो टर्म ना निकालें और थोड़ा दिमाग से काम लें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक अच्छा सवाल करते हैं। सो, ये आपके पास एक और सवाल हो गया, तो ये काम तो आप कर सकते हो आई गेस। इस वाले को करने के लिए भी ये वाला निकालना पड़ेगा, करेंगे इस सवाल को, चलो कर लेते हैं। चलिए क्या सवाल है, find out Poisson bracket of x comma h. So x आपके पास है ही, h की वैल्यू इसमें पुट करेंगे P X square by two M minus M G X. Distributive property लगाएंगे, क्या आएगा x comma P X square by two M minus x comma M G x. तो ये टर्म तो जीरो क्योंकि दोनों सेम सेम हो गए। यहां पे अगर बात करें तो इसको टू एम को बाहर निकाला तो टू एम अंदर, x क्या बचा पी एक्स स्क्वायर। अब काम है इसको सॉल्व करना। तो क्या मैं पी एक्स स्क्वायर को पी एक्स पी एक्स लिख सकता हूं? तो यहां पे एक प्रॉपर्टी लगेगी, मल्टीप्लिकेशन वाली प्रॉपर्टी, याद है ए कोमा बी सी क्या होता था ये, B A C plus A B C. So same काम यहां पर भी करना है, तो क्या होगा one by two M x P X P X plus P X X P X, इसकी वैल्यू वन, इसकी value one, P X P X कितना हो गया two P X, two P X divided by two M, two से टू कैंसिल, कितना है यहाँ P X by M, right. ये किसकी वैल्यू आई एक्स कोमा एच के Poisson Bracket की। अब आपको निकालना है एक्स कोमा एच के Poisson Bracket और फिर इसका एच के साथ Poisson Bracket, तो क्या आएगा P X by M comma P X square by two M minus M G X करें तो क्या आएगा, सेम वापस डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा देंगे, P X by M P X square by two M minus P x by M M G x. ये टर्म हो जाएगी जीरो, क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी पी एक्स है, यहाँ पर भी पी एक्स है, कोई भी एक्स है ही नहीं, और मुझे पता है अगर एक भी एक्स नहीं हुआ तो वो दोनों टर्म को जीरो कर देगा। तो ये, ये इक्वल हो गया जीरो के। इसके बारे में बात करें तो ये कांस्टेंट एम जी, ये कांस्टेंट एम बाहर आ जाएंगे, minus one by M into M G, अंदर क्या बचा पी एक्स कॉमा एक्स। इस Poisson Bracket को अपन सॉल्व कर लेते हैं, क्या होगा, P x comma x should be equal to del P x by del x, del x by del P minus del P x by del P x, del x by del x. ये किसके इक्वल जीरो के, ये इक्वल जीरो के, ये किसके इक्वल वन के, ये इक्वल किसके वन के। तो आंसर क्या आया माइनस का वन। यहाँ वैल्यू पुट करेंगे माइनस वन, एम से एम कैंसिल, माइनस का जी। So this is equal to minus का जी, माइनस का जी प्लस का जी, ये माइनस की वैल्यू आ गई ना, हाँ प्लस का जी। ठीक है, थोड़ा थोड़ा दिमाग में गया Poisson Bracket कैसे निकालते हैं, आखिर क्यों जरूरत पड़ रही है और किस तरीके से इनको सॉल्व करते हैं अपन। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं और सवाल करते हैं। हाँ, जिस सवाल की मैं बात कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले आपसे, वो ये रहा। क्या बोल रहा है, a linear transformation of generalized coordinate q and corresponding momentum p to q and p is given by this. So ये आपके पास क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन है। लिख देता हूं एक बार वापस, capital Q is equal to small q plus small p and capital P is equal to small q plus alpha small p. आपसे पूछा है अल्फा की किस वैल्यू के लिए ये ट्रांसफॉर्मेशन कैनोनिकल होगा। सो कैनोनिकल होने के लिए क्या इसका Poisson Bracket Q comma P should be equal to one. तो यहां से अगर मैं इसका ट्रांसफॉर्मेशन के लिए अगर अब मैं इसका Poisson Bracket निकालता हूं तो वो क्या आना चाहिए, del Q by del Q and del P by del P minus del Q by del P del P by del Q should be equal to one. So Q का Q के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव कितना आएगा वन, P का P के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कितना आएगा, P का P के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव आएगा अल्फा माइनस Q का P के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कितना आएगा वन और P का Q के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कितना आएगा one is equal to one. So alpha minus one equals to one, तो अल्फा कितना आया अपने पास यहाँ से टू। सो अल्फा की वैल्यू टू होनी चाहिए ताकि ये क्या बन जाए, कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन बन जाए। ठीक है जी, चलिए ऐसा ही एक और सवाल आया, ये वाला, ये आप खुद ट्राई कीजिएगा। ठीक है, this is H W for you.
सेम काम करना है, थोड़ी सी गणित थोड़ी सी हार्ड हो सकती है बट काम सेम ही करना है। तो ये कीजिएगा ताकि आपका हाथ साफ हो जाए। चलिए, हाँ ये क्या सवाल है, ए और बी आपके पास दे रखे हैं, whether following transformation is canonical. तो पूछ रहा है कि क्या ये कैनोनिकल है या नहीं है, तो क्या करेंगे, सिंपली इसका Poisson Bracket निकाल लेंगे। तो मैं बी वाला पार्ट कर रहा हूं, आप ए वाला पार्ट कर लीजिएगा, है ना। ए वाला पार्ट आसान है, बी वाला पार्ट मैं कर देता हूँ। क्या होगा ये, del Q by del Q, del P by del P minus del Q by del P and del P by del Q. ठीक है जी, तो यहां से अगर मैं कैपिटल क्यू का क्यू के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करूं तो वो कितना आएगा, one over one by Q sine P, then इसका वापस से डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का वन अपॉन में Q square sine P into del P by del P, मतलब पी का पी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो कितना आएगा, Q cosec square P minus के साइन के साथ, माइनस क्यू का पी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या करेंगे, लॉग का करेंगे सबसे पहले वन अपॉन में Q sine P into one upon में Q cos P into del P by del Q, P का क्यू के रिस्पेक्ट में सिंपली कॉट पी। अब देख लो क्या क्या कट रहा है, तो one by Q one by Q cut गया, साइन क्यू साइन क्यू कट गया, आ, शायद ये, हाँ ये कट जाएगा, एक टर्म कट गई, तो यहाँ पे बचा माइनस का क्यू, इस क्यू से यू क्यू कट गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, cosec square P minus Q से क्यू कट गया, ये साइन पी कॉस पी, ये कितना बचेगा कॉट पी, ये कॉट स्क्वायर पी। सो हमारे पास आइडेंटिटी होती है cosec square theta equals to one plus cot square theta होता है। तो यहाँ से cosec square theta minus cot square theta किसके बराबर हो गया, वन के। सो ये कितना आ गई वैल्यू वन। सो अगर ये वन के बराबर आ रही है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये वाला जो ट्रांसफॉर्मेशन है दैट इज कैनोनिकल. ठीक है जी, थोड़ी थोड़ी बात गई होगी आज के इस लेक्चर की तो, कि आखिर क्या होता है कैनोनिकल, क्या होता है Poisson Bracket, क्या होता है, कैसे निकालते हैं। चलिए ये वाले सवाल आप ट्राई कीजिएगा, ये सारे पीवाईक्यूज ही हैं, तो अब आप आसानी से इनको सॉल्व कर सकते हैं आई गेस। ठीक है, ये वाला भी आप कर सकते हैं, ये वाला भी आप कर सकते हैं। ठीक है, इनको ट्राई कीजिएगा, है ना। मैं एज ए असाइनमेंट इनको ग्रुप के अंदर डाल दूंगा, Telegram ग्रुप के अंदर, और आप चाहें तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है जी, ये जेस्ट के अंदर आया हुआ सवाल है, बहुत ही आसान सा लल्लू सा सवाल है, ट्राई कीजिएगा, है ना।
ओके, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अपन स्मॉल ऑसिलेशन पढ़ने वाले हैं और ये स्मॉल ऑसिलेशन कंप्लीट करने के बाद में हम स्टार्ट करेंगे S T R, special theory of relativity, Einstein ji, Albert Einstein. ठीक है, see you, thank you so much for joining the session, मिलते हैं आपसे। तो बाकी लोग जिन्हों, जिनका ये आज पहला लेक्चर है, देखिए Mechanics की एक सीरीज चल रही है और ये चौबीसवां लेक्चर है, तो इससे पहले भी अपन ने Mechanics का काफ़ी पोर्शन कंप्लीट किया है। अगर आप Tifr JAM का एग्जाम दे रहे हैं, जेस्ट का एग्जाम दे रहे हैं, तो आप ये लेक्चर्स देखें। जो CSIR के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी एडवांस ये जो क्लासिकल Mechanics वाले जो अपन ने तीन से चार लेक्चर करें हैं वो भी बहुत हेल्पफुल होंगे उनके, तो आप वो भी देखें। ठीक है, बाकी हमारे साथ जुड़े रहिए और अगर आपको असाइनमेंट की भी ज़रूरत है तो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो physics tadka, IIT JAM, IIT JAM, JEST, Tifr, अगर ये सर्च करेंगे आप तो आप वहाँ पे सीधा Telegram ग्रुप पे पर पहुँच जाएंगे। अदरवाइज चैनल के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपके पास इसकी लिंक है, आप वहाँ से भी डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। See you, tata, bye bye.